हाय, तो आज का जो ये video है वो सबसे फेवरेट टॉपिक है मेरा, क्योंकि हम लोग bridal portrait के बारे में बात करने वाले हैं। ब्राइड जो शादी होती है ना, उसकी सबसे मेन इंसान वो होती है ब्राइड, दुल्हन। आज उसकी photography हमको कैसे करनी है, क्या-क्या आपको कैप्चर करना चाहिए, उस सब के बारे में हम जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो जो ये bridal portrait होता है वो होता क्या है, आपको ये चीज़ समझनी चाहिए कि एक ब्राइड जो होती है वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड होती है वेडिंग में photography करवाने के लिए। कुछ ही ब्राइड ऐसी होती है जिनको फ़ोटोज़ खिंचवाना पसंद नहीं होता, बाकी लड़कियों को फ़ोटोज़ खिंचवाना बहुत पसंद है। और जो ये शादी का माहौल है, जो शादी का दिन है, उनके लिए ग्रूम मतलब लड़के को इतना इंटरेस्ट नहीं होगा, पर ब्राइड को बड़ा इंटरेस्ट होगा। काफ़ी बार तो कपल लोग या मेन तो ब्राइड आपको photographer को बुक करेगी इसीलिए क्योंकि उनको आपका काम पसंद आया है। फैमिली वालों को छोड़ो, ब्राइड को आपका काम पसंद आया है। मेकअप आर्टिस्ट, photographer bride की चॉइस होती है, ठीक है। तो आपको एज अ photographer ये चीज़ का ध्यान रखना है कि उनके हिसाब से उनको जो चीज़ पसंद है ना, आप उस टाइप के फ़ोटोज़ उनको कैप्चर करके दे। अगर नहीं दोगे तो देख लो शादी के बाद वो आपके पीछे पड़ जाएगी। तो आपको क्या करना है, ये video सही से अच्छे से स्टार्ट टू एंड देखना है एंड ये सारे bridal portraits के टेक्निक्स एंड tricks यूज़ करने हैं अच्छे ब्राइडल फ़ोटोज़ के लिए। अगर आप candid wedding photography, wedding photography इसके बारे में ओवरऑल होलिस्टिक जानना चाहते हो, सारे वीडियोस यहाँ पे मेंशन है, लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में है, देख सकते हो। पर इस video के बाद सबसे पहला पॉइंट आता है bridal portrait के लिए, वो होता है ऑब्जर्वेशन। कोई भी लड़की सेम नहीं होती, कोई भी औरत सेम नहीं होती है, तो कोई भी ब्राइड भी सेम नहीं होगी। हर ब्राइड कोई, अ, फैट होगी तो कोई स्लिम होगी, कोई मीडियम वेट होगी, किसी का फेस ब्रॉड होगा, किसी का फेस एकदम नैरो होगा, किसी की आंखें बड़ी होगी तो किसी के लिप्स बड़े होंगे। एज अ photographer आपको उनको ऑब्जर्व करना है, उनका फेस कट कैसा है, उन्होंने कपड़े कैसे पहने हैं, उनको कौन से फंक्शन के लिए उन्होंने ये कपड़े पहने हैं, उनका मेकअप कैसा किया गया है, उनका जो बॉडी लैंग्वेज है वो कैसा है, वो किस तरह के इंसान है, उनका नेचर कैसा है, क्या एकदम चुलबुली सी लड़की है या तो एकदम सीरियस लड़की है या तो मतलब एजुकेटेड, एकदम कुछ चीज़ें बोले कुछ चीज़ें ना बोले, उस टाइप के इंसान है। आपको इस चीज़ को ऑब्जर्व करना है, ये सबसे पहला और मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड इसके बाद ही आप डिटरमाइन कर सकते हो कि आप कैसे photography कर सकते हो ये ब्राइड की और इनको सूटेबल क्या चीज़ हो सकती है। जो सेकंड पॉइंट है वो ये है कि आपने अपने हिसाब से तो ऑब्जर्व कर लिया कि भाई इनका फेस कट ऐसा है, इनका बॉडी लैंग्वेज ऐसा है वगैरह वगैरह, पर अब आपको ये समझना है कि आपकी जो वो ब्राइड है उसके माइंड में क्या चल रहा है। आप वो कैसे जानोगे? उनके साथ बात करके। जैसे ही आप उनको पूछोगे कि आपका कौन सा एंगल आपको ज़्यादा पसंद है, आपको कौन सा, अ, आपका जो साइड है वो ज़्यादा अच्छा लगता है, हर लड़की आज के फ़ोन का जो फोटोग्राफी का ज़माना है ना, सब आपको बोल देगी कि यार मुझे ये एंगल अच्छा लगता है, मुझे इस बात से कॉन्शियस हो जाती हूँ मैं, मुझे ऑकवर्ड लगता है, वो सारी चीज़ें वो आपको डायरेक्ट बोल देगी। जैसे ही आपको आइडिया आ जाता है ना कि ये प्रॉब्लम है, उस पॉइंट को हटाओ और एक अच्छा फ़ोटो खींच लो। इसके बाद आता है पोज का चार्ट। अगर आप एक नए नए photographer हो तो ऑफ कोर्स आपको बहुत सारा आइडिया नहीं होगा कि मैं ऐसे पोज कराऊँ, मैं वैसे पोज कराऊँ। एक Poses का चार्ट रखें और उस हिसाब से आप photography कर सकते हैं। वैसे ही आप उसको मिमिक करते करते अच्छे फ़ोटोज़ ले लें। मेरा क्या है कि मैं सालों से photography कर रही हूँ तो मुझे फटाक से Poses आ जाते हैं आइडिया, पर अगर आप नए नए हो तो आप एक चार्ट रख सकते हो। बाई चांस अगर ऐसा हो जाए कि आपको उसका मेकअप में कुछ प्रॉब्लम लगे, उसका हेयर स्टाइल थोड़ा सा अजीब दिखे, या उसकी ज्वेलरी में कुछ you know उसके साथ मैच नहीं हो रहा है, कुछ भी आपको ब्राइड का ऐसा लगे, उनको बोलिए। अगर आप उनको नहीं बोलोगे तो वो आपके पीछे आके बोलेगी कि भाई आपने पहले मेरे को क्यों नहीं बताया, वो डायरेक्ट ब्लेम आप पे ही डाल देगी। तो आपको क्या करना है, आपको उनको समझाना है बड़े ही पोलाइटली कि देखिए आप थोड़ा सा ये कुछ करवा लीजिए अपने मेकअप आर्टिस्ट के पास, तो हमारे फ़ोटोज़ और भी बेहतर आएंगे। आपने वो ब्राइड को ऑब्जर्व किया, उसका आउटफिट देखा, उसका मेकअप देखा, उसका जो फंक्शन है वो समझा। अब आपका काम है कि आप एक अच्छा लोकेशन देखिए जो वो कपड़े के साथ मैच करता है, और वही एक के एक लोकेशन पे फ़ोटोज़ मत कीजिए, थोड़ा सा वेरिएशन रखिए, पर एक अच्छे से लोकेशन पे लेके जाके उनका जो वो फील है आउटफिट का उसको और एनहेंस कीजिए। अगर उन्होंने एक क्रिश्चियन गाउन पहना है तो एक जो फेरी टेल lighting वाला बैकग्राउंड है वो लीजिए। अगर उन्होंने एक कलरफुल कपड़े पीने पहने हैं तो उसके पीछे एक मैट ब्राउन लुक दीजिए ताकि उनके कलर्स उठ के बाहर आए। अगर उनका एक हल्दी वाला माहौल है तो उस हल्दी टाइप का ही डेकोरेशन पीछे रखिए। सनराइज़ है तो सनसेट है, उस टाइप को आपको देखना पड़ेगा कौन से टाइम में भी आप photography कर रहे हो, उस हिसाब से उनका लोकेशन सिलेक्ट कीजिए। एंड कोई भी ब्राइड ले लो, आपको अलग-अलग lighting वेरिएशन के साथ उनकी जो वो खामी है उसको छुपानी है। जैसे कि हम लोग ने पोर्ट्रेट photography पे एक video बनाया था, आप वो चेकआउट कर सकते हो। पर अगर मुझे आपको समझाना हो तो देखिए, अगर किसी का चेहरा बहुत ही ब्रॉड है, lighting के नॉलेज के हिसाब से आप उनको उनका चेहरा नैरो भी दिखा सकते हो। अगर वो बहुत ही स्लिम है तो उनका फेस ब्रॉड भी दिखा सकते हो। पर इसके लिए आपको lighting की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। बेसिक lighting नॉलेज तो हम लोग ने डाल दी है, उसका video आप देख सकते हो। पर अगर आपको एडवांस lighting चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, उसके ऊपर भी एक mastering the art of lighting ऐसा एक video आ जाएगा जिसको आप देख के lighting की अच्छी नॉलेज ले सकते हो। अब जैसे ही आप एक अच्छे लोकेशन पे पहुंचते हो, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि ठीक है पोज का चार्ट तो है, पर अभी हम क्या करवाए, चार पांच Poses थे वो तो हम लोगों ने करवा दिए, सिंपल है।
सबसे पहला आता है कि वहाँ पे कौन सी कौन सी चीज़ें हैं जिससे वो उसका सपोर्ट ले सकती है। वहाँ पे कोई ट्री है, वहाँ पे बैठने की जगह है, झाड़, बैठने की जगह, कोई थामला जैसी कोई चीज़ हो जिसके वहाँ पे वो सपोर्ट लेके खड़ी रह सकती है। अगर ऐसी कोई जगह है तो उसको यूटिलाइज़ करके आप आपके पोजिंग में वेरिएशन कर सकते हो। फिर क्या उन्होंने साड़ी पहनी है तो साड़ी का पोज करवा सकते हो। अगर उन्होंने एक ब्राइड का लहंगा पहना है तो ट्वर्लिंग शॉट, लहंगे का शॉट ले सकते हो। या फिर उन्होंने एक ओढ़नी पहनी है तो ओढ़नी के शॉट्स ले सकते हो। या फिर जो उन्होंने श्रृंगार किया है, मतलब जो इयरिंग पहनी है या नेकलेस पहने हैं, उसके साथ कुछ फ़ोटोज़ ले सकते हो। जो चीज़ आप उनमें ऑब्ज़र्व करते हो उसी चीज़ में और उसी लोकेशन में आप वेरिएशन दे दे के अच्छे से natural looking amazing bridal portraits ले सकते हो। इसके लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने वो लोकेशन की रेकी की है, आपको माइंड में था कि मुझे यही फ्रेम लेना है, तब जाके आप इस टाइप के फ़ोटोज़ ले सकते हो। इसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि उसके सारे प्रोफाइल्स ले लीजिए और कुछ मैंडेटरी ब्राइडल फ़ोटोज़ होते हैं, जैसे कि उनका लेफ्ट प्रोफाइल, राइट प्रोफाइल, सामने का profile, full length pro photo, half length photo, close up shot, ये सारे इंपॉर्टेंट शॉट्स हैं। ये आप जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उनके लिए यूज़ करने के लिए भी, एल्बम में डालने के लिए या खुद के लिए भी। ये सारी चीज़ें तो चाहिए ना जहाँ पे उनकी हेयर स्टाइल दिख जाए, उनका साइड लेफ्ट एंड राइट सब कुछ दिख जाए, तो ये आप मैंडेटरी ये सारे फ़ोटोज़ तो ले ही लीजिएगा। इसके बाद आता है फ़नी photoshoot. हर ब्राइड, काफ़ी हद तक सारी ब्राइड्स बहुत ही एक्साइटेड होती है फ़नी फ़ोटोज़ के लिए, क्योंकि Instagram का ट्रेंड है ना, सबको Instagram पे बहुत सारे लाइक्स चाहिए, तो आपको यूनिक फ़ोटोज़ करवाने हैं जहाँ पे वो प्रॉप्स यूज़ कर रही है, जहाँ पे मतलब उसकी सारी ब्राइड्स मेड आ गई है। देखो ब्राइड के साथ ब्राइड्स मेड की फ़ोटो लोगे, उसके फैमिली मेम्बर्स उसको तैयार कर रहे हैं, उस टाइप के कुछ फ़ोटोज़ लोगे ना जहाँ पे उनकी जो लेडीज़ और लेडीज़ आ गई तो वो भी उनको बहुत अच्छा लगेगा। मेहंदी में मेहंदी के कुछ फ़ोटोज़, हल्दी में हल्दी के कुछ फ़ोटोज़, शादी में एकदम सरीन मतलब ओढ़नी वाले शॉट्स, वो सारी चीज़ों का आपको ध्यान रख के फ़ोटोज़ लेने हैं। अगर आप एक रिसेप्शन फ़ोटोग्राफी करना चाहते हो तो रिसेप्शन में फॉर्मल कपड़े, गाउन या लहंगा जो एकदम you know formal look होता है, उनके बाल भी खुले हुए रहते हैं, तो उस टाइप के फॉर्मल लुक वाले फ़ोटोज़ आपको खींचने पड़ेंगे। जब मैं बात करूँ एक्सप्रेशन की, तो एक्सप्रेशन में हंसने वाला शॉट, रोने वाला शॉट, एंड जो बात आती है ना कि एकदम ये एकदम एटीट्यूड वाला फ़ोटो या तो फिर जो फ़नी वाला फ़ोटो, ये सारे जो फ़ोटोज़ की वेरिएशन होती है, जो अलग-अलग एक्सप्रेशन होती है, वो भी आपको ब्राइड की कैप्चर करनी चाहिए। एंड इसके बाद आता है वेरिएशन इन lighting. आप hard light, soft light, sunlight, Godox की लाइट, ये सारी अलग-अलग lighting इक्विपमेंट्स के साथ उनकी वेरिएशन में फ़ोटो ले। ऐसा नहीं लगे कि आपने एक ही लाइट में उनकी सारी फ़ोटोज़ ले ली। वेरिएशन में फ़ोटोज़ लोगे और वही poses यूज़ करोगे तो भी अलग लगेगा।
अगर आप हार्ड लाइट में फोटोग्राफी करोगे तो भी डार्क एंड सरियल लगेगा, एंड अगर आप वही चीज़ सॉफ्ट लाइट में आउटडोर में यूज़ करोगे तो भी कुछ अलग दिखेगा और कलरफुल फोटो दिखेगा। तो आपको lighting में भी वेरिएशन करनी पड़ेगी जिससे आपको अलग-अलग ब्राइडल फ़ोटोज़ वही ब्राइड के मिल जाएंगे। नीचे एक कॉन्टैक्ट डिटेल दिया गया है, अगर आपको क्लासेस करने हैं, बहुत लोगों ने पूछा है कि यार ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल है, ऑफलाइन क्लासेस आपके अवेलेबल है, तो हाँ है अवेलेबल। प्लीज़ आप नीचे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी गई है उस पर आप कॉन्टैक्ट कीजिए, हमारे टच में आइए। एंड आप समझ सकते हो कि ये इन्फॉर्मेशन कितनी अच्छी है, राइट? तो ये वीडियो को लाइक क्यों नहीं किया? लाइक करो, कमेंट करो अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो, एंड सब्सक्राइब करो ये चैनल को, क्योंकि ऐसे बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी है, काफ़ी आए जा रहे हैं, एवरी वीक आए जा रहे हैं, तो यार सब्सक्राइब करना तो बनता है। And by then thank you so much, see you soon.